सक्सेस मंत्रा वी शेप फ्यूचर हलो एंड बेलकम टू सक्सेस मंत्रा यूटूब चैनल तो स्वागत आप सभी का अपने यूटूब चैनल पे तो एक बहुत बड़ी जियो प्लिटिकल डवलपमेंट हुई है यूनाइटिड नेशन्स के जो चीफ हैं सेक्रेटरी जनरल हैं अन्टूनियो गोटोरेस उनको बैन कर दिया गया है इजराइल में क्या reasons हैं और इसके क्या result निकलने वाले हैं क्या US का reaction होगा क्या China का reaction होगा क्या India का reaction होगा क्या खुद UN का reaction होगा इसराइल की ऊपर सब जाने के detail तो चलिए शुरू करते हैं अभी हाली में क्या होगा कि जो इसराइल के foreign minister है जिनका नाम है, काथ, इन्होंने बोला कि एक ट्वीट किया इन्होंने, कि जो इसराइल, जो युनाइटी निशन है, उसके जो चीफ है सेकरेटी जनल, ये हमारे इसराइल में क्या है, एक अन्वाँटिट परसनेलिटी है, हमें नहीं नहीं चाहते हैं, तो हम इनके एंट्री बोल दिया गया क्यों इनको एंटी इज्राहिल बोल दिया गया एक्चुली हुआ क्या इसब चीजें एक साल से चल रही है अगर लॉंग में डिसकस करेंगे तो फीडियो बहुत लंबा चला जाएगा इन सो और जानो कि यह सब सुरू हुआ 7 ऑक्टूवर 2023 को है ना जब इज जो गाजा पट्टी में जो गाजा श्ट्रिप पर काम करता है ठीक है अब आल्मोस्ट इज्राहिल उसको क्या कर चुका है खतम कर चुका है जो हमास के चीफ है उनको भी दो महीने पहले इरान में ही मार दिया गया था ठीक है तो भाह से ये सीरीज ऑप चैन्स शुरूई कि अश्टिम्हाइस में काउबर और पार्टी जी हुआ इसमें इन्वार्वव हो गई ए जो अंऋलम काउबर राप की ये लिबनान में काम करती है तो ये भी इसमें इंबाल्व हो गए अब रोग हुआ क्या की लेभननौन की जो हेजब इसका नाम हसन नसुरला है उसको मार दिया उस बॉम्बिंग में दो महीं ने पहले जैसे की बताया हना उसके चीफ को भी मार दिया गया इसके रिस्पॉंस में अभी कुछ दिन पहले ठीक है इसरा इरान ने क्या किया कि भई बहुत सारे जो नंबर आफ रॉकेट थे क्या कर गता் है फायर कर दिये किसी ती उपर कितने रॉकेट खेर के गए लगवग ऐक सो असी से ज्यादाि एक सो सी सई जैज़ाव क्ई की ऊपर फायर किये गए बहुत सारे रॉकेट को उनकी आयरेंडव में रोक लिया बट बहुत सारे जोह थे अना इजाय के लेंड पर क्या कर गये गिर गये और अप एकॉनोमिक जो है नुकसान हुआ हना जो हुँमन के जल्टी है वो नहीं हुई एक भी उमन के जल्टी नहीं हुई सारे लोग अपने सेल्टर्स में जा चुके थे ठीके तो इसराइल एक्सपेक्ट कर रहा था कि दुन है ना हमने किसी इनोसेंट को तो मारा नहीं ठीक है अब यह हम पर आटेक कर रहे है इरान हम पर अटेक और उसके बाद आप लोग इसको कंडेम नहीं कर रहे हैं तो से गल्ती हुई एंटोनियो गुटोरेस है जो एउन के चीफ हैं इसराइल चाहता था कि बही जो गुटेर सब्सक्राइब करता है तो था कॉछ नहीं होने वाला है क्योंकि यूए सपोर्ट करता है इस रह दिया चेनल करता इक हो अमेरीक तो हम ऐसे बैन कर देंगे हुमिलेट कर देंगे बैन करने जो हना कोई गुटेरियस भाहा आने के लिए हैना कोई बहुत ज्यादा पताब ले नहीं है हना बट एक सिंग्नलिंग अना एक हुमिलेशन होता है कि भी हाई कि देखो बैंट बैंकर दिया अन्वांटेट से बिलोंग करते है है और यह पॉर्टिकल के प्राइम मिनिस्टर भी रही है तिक है पॉर्ठिकलर के प्रायम मिनिस्टर रहे है कब से कब तक रहे नाींटी सर्थ नाइन ते झे joe twoinde के लिए जूने गाए बुध वार desert से मुन के से अना डो खायार тебя नइउर के दूसरे अगर बात करें इसराइल की और इरान की जोग्राफिकल लिक्वेशन के बारे में तो उसको भी चलिये जान लेता है कि भाई कहां पे है इरान और कहां पे है इसराइल चलिये अगर इसराइल की बात करें है ना तो इसराइल कहां पे है बिल्कुल आप कह सकते हो कि एशिया का बॉर्डर है विल्कुल मेडिटरीनियन सी के पास में है इसराइल के बॉर्डर पे बिल्कुल है और इस किस अगर बात करें तो किस रीजन में आता ये यह आता है आपक आपको लेबनौन देखने को मिलेगा, सीरिया देखने को मिलेगा, है ना, यहां जॉर्डन भी देखने को मिलेगा, और यहां एजिप्ट भी देखने को मिलेगा, है ना, तो बहुत सारे इसके पडोसी है, है ना, तो लेबनौन हेजबुला, इहीं पर काम करता है, ठीक है, औ और हमास यसी गाजा स्ट्रिप्त में था त्यूंच दोनों ही दुस्मन मिल्को इसके नियरबा ही रहते थे दोनों ही टेरिस्ट ओगनाईजिशन ठीक है अगर बात करें इसकी कैपिटल की तो इसकी जो कैपिटल है वह क्या है जैरुसलम इसकी कैपिटल है ठीक है जैरुसलम और बात करि wiping Mrrskin है न तो कोई कोही जान रहा है इनके Pr mouvements को हैं न कराम इसका नाम Benjamin Nathan नियाई आन का नाम है और प्रेशिदंट के नाम rainsson hailex준 का नाम है ठीक है जाल ली एक ढूब है की एकडम से ऑब औरर चर्चा में आने वदा है क्योंकि अब इज्राइल की तरब से क्या होने वाला है? रेकालीज़िशन होने वाला है? ऐसे तोड़े ना है इज्राइल पेat international कर दोगे और इज्राइल रियक्ट नहीं करेगा इज्राइल definitely react करेगा और दो-तिन दिन में react करने जा रहा है आप देखिए इस चीज़ को, तो झान लेते हैं, इरान के बारे में, क्या है इरान? है ना, इरान भी हना, एक एशियन कंट्री है, यह ना पडूस मेंस के कौन है? अफगानिस्तान है, ठीक है? इसके अलाबा, तुर्कमेनिस्तान है, ठीक है? थोड़ा बॉर्डर पाकिस्तान के साथ भी share कर रहे हैं और इधर इराक और टर्की के साथ भी share करते हैं उपर आपका अर्मेनिया के साथ भी बॉर्डर share कर रहे हैं और एजरबैजान के साथ भी बॉर्डर share कर रहे हैं और one of the country है जो कॉस्पियंसी के साथ में भी अपना बॉर्डर सेर करता है तो एक बहुत बड़ा कंट्री है ठीक है अगर बात करें इसकी इसकी capital की तो इसकी capital क्या है इसकी capital है तेहरान और अगर population की बात करें तो population आठ करोड की population है इनकी world bank के according data के according कौन सी language बोली जाती है इनके आपर Persian language बोली जाती है इरान को 1925 तक Persian के नम से जाना जाता था ठीक है वाकि सुप्रीम लीडर ने के थियोक्रेसी है तो अली खुमैन तो तुमान इनकी करेंसी है रियाल इनकी करेंसी है ठीक है तो चलिए आज के session में इतना ही मिलते हैं एक नए issue के साथ एक नए burning topic के साथ so thank you thank you so much and god bless you all छुमान एक है यह के साथ